नमस्कार दोस्तों सुवागत है आपका ज्यान टीवी हिंदी हिंदी यूटूब चैनल में आपने सोचा है कि अगर किसी नदी में करेंट का तार गिर जाए या कोई गिरा दे तो क्या होगा? क्या नदी में करेंट फैल जाएगा और बहुत जादा मुश्किल हो जाएगी? ये तो आप जानते हैं कि पानी में करेंट फैलता है कहा जाता है कि पानी और करेंट का काफी जादा याराना होता है तो आए वीडियो में आगे बढ़ते हैं वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा अब सवाल ये है कि अगर मान लीजे कोई बिजली का तार नदी में गिर जाए तो क्या होगा आप भी सोच रहे होंगे कि अगर हकीकत में ऐसा हो जाए तो सही में बवाल हो सकता है क्योंकि करन्ट नदी में फैल सकता है इसी के साथ ही लोगों के मन में ये भी सवाल होगा कि अगर ऐसा हो तो करेंट फैलेगा या नहीं अगर करेंट फैलता है तो कितनी दूर तक फैल सकता है और इसका कितना नुकसान हो सकता है ऐसे में अगर आपके मन में भी ऐसे ही सवाल आते हैं तो हम आपको बता रहे हैं कि अगर सही में नदी में बिजली का तार गिर जाए तो क्या होगा और उस वक्त कौन सी परिस्थितियां उत्पन होगी तो जानते हैं इस स्थिति से जुड़े हर एक सवाल का जबाब शुद्ध होना ज़रूरी है, अगर पानी शुद्ध है तो इसमें बिजली याने करेंड का इतना जाधा असर नहीं पड़ता है। जहां पानी खटा हो या फिर कुछ दूर में पानी पड़ा हो वहां हो जाए तो दिक्कत हो सकती है अगर मान लीते हैं पानी भी अशुद हो अब सवाल है कि अगर मान लीजिए पानी भी अशुद हो तो क्या होगा अगर पानी ऐसा है जिसमें करेंट फैल सकता है तो भी ऐसा नहीं है कि जहां तक पानी है वहां तक पानी फैल जाएगा ऐसे में करेंट के वोल्टेज पर निर्भर करता है कि करेंट कितनी दूर तक फैलने वाला है ये करेंट के वोल्टेज से पता चलता है कि कितनी दूर तक करेंट का असर रहेगा ऐसा नहीं है कि पूरे पानी में करेंट रहेगा ये कुछ ही दूर तक रहेगा और हो सकता है ज़्यादा दूर तक न हो तो दोस्तों आपकी क्या राय है इसके बारे में हमें कॉमेंट में लिखकर जरूर बताएं और हमारी यूटूब चैनल ज्यान टीवी हिंदी को सब्सक्राइब जरूर करें और ऐसे ही बहतरे इन फैक्ट्स को जानने के लिए जुड़े रहे हमसे जान टीवी हिंदी इसकी पुस्टी नहीं करता है